Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले Apollo Tyres के बारे में। थोड़ी बहुत आवाज़ मेरी ख़राब है क्योंकि वेदर की वजह से थोड़ी तबीयत ख़राब है। और यहाँ पर फिर भी मैंने कल एक वीडियो डाला था, लेकिन वो ओनली म्यूज़िक था और मैंने उसमें स्विंग ट्रेडिंग का बारे में बताया था, तो कुछ लोगों ने देखा, अच्छी बात है। और मैं यहाँ पर ये बताना चाहूँगा कि स्विंग ट्रेडिंग से सच में प्रॉफिट होता है या नहीं, किस तरीके स्विंग ट्रेडिंग किसको कहा जाता है, मोस्ट ऑफ लोगों को नहीं पता है। स्विंग ट्रेडिंग मतलब उनको लगता है कि एक जस्ट पैसा डाल दिया मतलब लगेगा स्विंग ट्रेडिंग का क्या है, एक्चुअल में किसी को नहीं पता। तो मोस्ट ऑफ लोगों को मैं बताता हूँ कि मैं स्विंग ट्रेडिंग से पैसा कमा रहा हूँ, स्विंग ट्रेडिंग से, लेकिन स्विंग ट्रेडिंग मोस्ट ऑफ लोगों को नहीं पता होता है। तो ये स्विंग ट्रेडिंग मैं बताने वाला हूँ, ठीक है। तो फ़िलहाल मेरे कुछ बहुत सारे जो शेयर्स है ऑलरेडी मुझे रिकॉर्ड के लिए भी चाहिए और रखने के लिए, और मैं हर एक चीज़ से आपको कुछ सीख भी देना चाहता हूँ। तो हर एक शेयर आपको कुछ ना कुछ सिखाएगा। तो यहाँ पर और कुछ एक परसेंट दो परसेंट कुछ व्यूअर होते हैं, एक या दो परसेंट, बाकी मैं अप्रिशिएट करता हूँ जो सब्सक्राइब भी करते हैं चैनल को और वो व्यूज़ भी वो देखते भी है वीडियोस को, तो मैं उनको अप्रिशिएट करूँगा, उनको धन्यवाद कहूँगा। क्योंकि देखो नॉलेज आपके लिए ऑलरेडी नॉलेज तो हमको मिल चुका है, ठीक है, हम तो कमा ही रहे, लेकिन जो लोग नहीं कमा रहे उनके लिए ये वीडियो है। तो फ़िलहाल उनको कुछ बेनिफिट हो जाए, मुझे बेनिफिट इससे होगा नहीं होगा मुझे नहीं पता, लेकिन मैं मेरा नॉलेज के लिए मैं आपको बता के रख रहा हूँ और मैं मेरे रिकॉर्ड के लिए वीडियोज़ रख रहा हूँ, ठीक है। तो फ्यूचर में मेरे काम आएगा और मेरे ट्रैकिंग के लिए कि हाँ एक शेयर ये टाइम पे मेरे पास था, आज वो कितना बड़ा है, क्योंकि मैं जस्ट एक सर्च मारूंगा कि हाँ ये मेरे portfolio में था एक टाइम और उसमें क्या हुआ, क्या चेंजेस हुआ, ये मेरे रिकॉर्ड के लिए रह जाएगा। आपको उससे कुछ सीखने भी ज़रूर मिलेगा और आप भी उससे कुछ ना कुछ कमा लोगे, ठीक है। तो ये चीज़ है, बाकी मेरा कोई यहाँ पर इंटेंशन नहीं है और लोगों को सही गाइड करना, क्योंकि मार्केट में बहुत सारी फेक चीज़ें बताई जाती है, गलत चीज़ें बताई जाती है, और मैं फुल कॉन्फिडेंस हूँ और मैं मेरा नॉलेज पे भरोसा है, इसी वजह से मैं आपको ये चीज़ें बता रहा हूँ, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैं बात करना चाहूँगा कि Apollo Tyre जो मेरे portfolio में एक टाइम था, उसने मुझे क्या प्रॉफिट दिया, कितना प्रॉफिट दिया, ये सारी चीज़ें मैं बताना चाहूँगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्राइस, यहाँ पर 187 का प्राइस नज़र आ रहा है, ये है 25 मार्च का, ठीक है। 25 मार्च का ये फ्राइडे के दिन का शेयर का प्राइस है 187 का। 165 इसने लो मारा है, 250 का इसका हाई था, ठीक है। तो सारी चीज़ें हमने देख ली यहाँ पर। अभी हम इसका थोड़ा बहुत ये देख लेंगे, स्वॉट एनालाइज देख लेंगे, स्ट्रेंथ, वीकनेसेस, अपॉर्चुनिटी क्या है, सारी चीज़ें देख लेंगे, ठीक है।
तो यहाँ पर इसमें नेट प्रॉफिट इसका अच्छा बता रहा है, नेट प्रॉफिट अच्छा है, ग्रोथ बता रहा है इसमें, increasing profit quarter and quarter, ये चीज़ अच्छी है। छः चीज़ें अच्छी बताई है, छः चीज़ ख़राब भी बताई है इसमें। छः चीज़ ख़राब, इसमें से एक ख़राब चीज़ क्या है कि insufficient use of share holder funds. तो ये शेयर होल्डर का फंड है कैपिटल, उसका यूज़ प्रॉपर नहीं कर रहे, ऐसा ये बता रहे, ठीक है। अपॉर्चुनिटी ज़ीरो है और थ्रेट भी ज़ीरो है, ठीक है। इसका मार्केट कैपिटल ग्यारह हज़ार करोड़ का मार्केट कैपिटल है, ग्यारह हज़ार नौ सौ करोड़ यानी लगभग बारह हज़ार करोड़, दो परसेंट लगभग तो डिविडेंड दे रही है आपको। डिविडेंड देने वाली कंपनी को मैं ख़राब नहीं मानता क्योंकि वो प्रॉफिट का कुछ हिस्सा आपके साथ शेयर कर रही है, तो ये अच्छी बात होती है। डिलीवरी इसकी लगभग तीस परसेंट तक लोग डिलीवरी पे उठा रहे, बीस दिन का एवरेज निकाला गया है। फेस वैल्यू एक रुपये का है इसका, पी इसका चौदह पॉइंट सिक्स सिक्स का आ रहा है, चौदह पंद्रह का पी है इसका, अच्छा है। सेक्टर पी से कम है। अर्निंग पर शेयर बारह का आ रहा है, बारह तेरह रुपये का, ठीक है। तो यहाँ पर मैं जस्ट आपको थोड़ा बहुत डिटेल देने वाला है क्योंकि ये शेयर मेरे portfolio में नहीं, ये भी मैं बता देता हूँ, लेकिन ये शेयर कैसा है क्या है ये सारी चीज़ें बता दूंगा। लेकिन इसने स्विंग ट्रेडिंग से मुझे पैसा कैसा दिया ये भी मैं आपको दिखाऊंगा। ये सीखना है आपको, बाकी कुछ नहीं करना है। एंड तक वीडियो देखो, ज़रूर सीखने मिलेगा। और बहुत सारे वीडियो आने वाले हैं जो मेरे प्रॉफिट के, क्योंकि ये मेरे रिकॉर्ड के लिए है और ऑलरेडी मेरे जो अभी मैंने लेके रखे मेरे portfolio के, वो भी मैंने बता के रखा है, तो उस पर भी वेट करना है, उसमें भी आपको प्रॉफिट ज़रूर देखने मिलेगा क्योंकि सारी चीज़ें मेरे को बताना पड़ेगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ लोगों को लगता है कि मार्केट में नए, लेकिन हम मार्केट में आठ साल से भैया, तो सारी चीज़ें आप डिटेल में देख लेना, सीख लेना, ठीक है। तो ये चार्ट के बारे में तो मैं बाद में बात करूंगा क्योंकि चार्ट के बारे में स्विंग, स्विंग ट्रेडिंग चार्ट से ही आपको पता चलेगी कि किस तरीके का परफॉर्म किया है, ठीक है। और यहाँ पर परफॉर्मेंस की बात करेंगे तो प्राइस परफॉर्मेंस देखो, एक वीक का नेगेटिव रिटर्न, एक महीने का अभी पॉजिटिव है एक डेढ़ परसेंट, तीन महीने का लगभग दस परसेंट डाउन है। वाई टी डी इसका चौदह परसेंट डाउन है, वाई टी डी यानी जनवरी से अभी तक चौदह पंद्रह परसेंट डाउन है। एक साल में चौदह परसेंट डाउन है, तीन साल में ग्यारह परसेंट या बारह परसेंट डाउन है, ठीक है। और यहाँ पर मैं बता देता हूँ कि यहाँ पर जो paint, chemical and aviation stock rise बता रहा है, क्रूड कूल्स ऑफ, तो ये एक न्यूज़ है, इसके अंदर इसका नाम होगा इसलिए बता रहा है। और ये अपोलो का बाई का target दिया हुआ है दो सौ नब्बे का प्राइस मिलेगा, target होगा, ऐसा ये बता रहा है, शेर खान बता रहा है। शेर खान याद रखना मैं जो बोल रहा हूँ, क्योंकि जो नए व्यूअर है उनके लिए मैं ये याद रख बोल रखने बोल रहा हूँ। यहाँ पर भी हंड्रेड परसेंट बाइंग का रिकमेंडेशन बता रहा है, ये जो मनी कंट्रोल की जनता है वो बता रही है, ठीक है। और यहाँ पर भी सब लोग बाय बाय बता रहे हैं, बाय करना है मतलब बाय बाय नहीं, यहाँ पर ख़रीदने बोल रहे हैं। यहाँ पर 225 के टाइम पे रिकमेंड किया था ये शेर खान ने तीन फरवरी को, वो बोल रहे बाय करो। ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि जो कमेंट कर रहे एक दो परसेंट के लोग जो हंसते हैं कि यार शेयर गिर गया, इन्होंने तो बोला था बाय करने, ये शेयर गिरा क्यों, उनके लिए ये मेरा कहना है। यहाँ पर ये प्राइस याद रखना 225 का प्राइस है, 290 का target दिया है और अभी प्राइस चल रहा है, भाव चल रहा है ठीक है, अभी का भाव चल रहा है 187। भैया अभी हंसो ज़ोर ज़ोर से, जो 225 के भाव पे शेर खान ने बोला है बाय करो, ठीक है, 290 जाएगा। वो मैं बोल रहा हूँ तीन फरवरी यानी एक महीने के अंदर ये 187 तक गया है, लगभग लगभग 50 रुपये से ज़्यादा गिरा है ये। तो मुझे कहना है वो इंसान को अभी हंसेंगे या रोएंगे। मेन तो चीज़ है कि उनको Share Market का बिल्कुल नॉलेज नहीं है। उनको इसीलिए बोल रहा हूँ, एक तो एक काम करना चाहिए, उनको सेविंग अकाउंट ही ओपन करके रखना चाहिए। सेविंग में ही तीन साढ़े तीन टक्का साल भर का लेना चाहिए, क्योंकि उनके लिए Share Market नहीं है। आप दुम दबा के भाग जाओ भैया, क्योंकि मैं देखता हूँ कि शेयर गिरने के बाद लोग चैनल को भी अनसब्सक्राइब करते, एक या दो परसेंट लोग हैं वो, ठीक है। बाकी लोगों को मैं अप्रिशिएट करूंगा क्योंकि उनको सही से Share Market पता है और उनको ही स्विंग ट्रेडिंग पता है। और ये लोग पागल नहीं है। शेर खान ने फिर से दो, दो हज़ार इक्कीस में भी 217 पे बाई करने बोला, तो 290 का वो टारगेट पकड़ के चल रहा है। देखो उनका 290 अभी तक आया नहीं है, क्योंकि साल भर का जो टारगेट है, जो हाई है, तो यहाँ पर बता देता हूँ साल भर का जो इसका हाई है वो है लगभग, देखो साल भर में इसने 285 बनाया, तो 290 अभी तक आया ही नहीं। 290 आया नहीं मतलब इनका टारगेट ही आया नहीं। इन्होंने फरवरी में बताया, कभी नवंबर में बताया, लेकिन इनका टारगेट आया ही नहीं। तो आया नहीं तो आपने क्या शेर, शेर खान का अकाउंट क्या डीएक्टिवेट कर दिया या बंद कर दिया या सो गए आप बंद करके सब बेच बाच के सो गए क्या? अरे यार लाइफ में वेट करना पड़ता है, पेशेंस रखना पड़ता है, नहीं तो Share Market में अकाउंट क्लोज करके बैठ जाओ भैया, लेकिन टेंशन मत लो और ना किसी को टेंशन दो, ना किसी को कुछ कमेंट करो। मैं ये, मेरा कहना ये है कि आपको Share Market आता नहीं है, आप दूसरों पे हंसना कि यार इन्होंने तो वो बोला था ये, ये शेयर बढ़ेगा, लेकिन मैं स्विंग करने बोलता हूँ। स्विंग का मतलब समझ लेना, मैं आगे बताने वाला हूँ। स्विंग से मैंने ये APOLLOTYRE से कैसे पैसे कमाए, ठीक है। मेरा ये प्रॉफिट देने वाला शेयर है और मैं बहुत सारे शेयर बताने वाला हूँ, लेकिन ये शेयर मुझे पता चल गया कि इस पर भी बहुत हेम सिक्योरिटीज़ ने दो सौ बत्तीस के टाइम पे बोला था, देखो दो, दो सौ बत्तीस और ये 250 जाके ये नीचे आया, लेकिन उन्होंने 271 का टारगेट दिया था, अभी तक इनका टारगेट कंप्लीट नहीं हुआ। बारह नवंबर का टारगेट है, बारह नवंबर को बताया भैया, बारह नवंबर का। तो ज़रा मेरे को उनको ये बोलना है, जो देख रहे एक दो परसेंट भी जो लोग हैं, मेरा वीडियो देखो या उनको बताओ कि ये देखो हेम सिक्योरिटीज़ जिसका अकाउंट है सबने बंद कर दिया क्या? हेम सिक्योरिटीज़ बंद हो गई क्या? शेर खान बंद हुआ क्या? नहीं हुए, क्योंकि कोई भी कुछ भी बोले आईसीआईसीआई डायरेक्ट ने भी बोला था 223 के टाइम पे बोला था, दो नवंबर का बताया। देखो मेरा वीडियो कब का है वो भी मैं बता दूंगा, वो वीडियो भी कब का है, क्या है, सारी चीज़ें पहले देखा करो कि वो टाइम पे किसी ने रिकमेंड किया है कि नहीं, ठीक है। रिकमेंड किए होने के बाद भी आईसीआईसीआई डायरेक्ट बोल रहा है कि 223 पे ले लो, 275 जाएगा, 275 गया नहीं गया। फिर क्या आईसीआईसीआई डायरेक्ट से अकाउंट बंद कर दिया। जो अनसब्सक्राइब करते हैं एक या दो परसेंट क्योंकि शेयर गिरता है करके, उनको डीमैट अकाउंट भी बंद करना चाहिए। मैं तो बोल रहा हूँ इतना तो शर्म रखो, डीमैट अकाउंट बंद कर दो। डीमैट अकाउंट खोलने की आपकी बोलते हैं कि आपको खोलना ही नहीं चाहिए। मुझे तो लगता है आपको डीमैट अकाउंट ही नहीं खोलना चाहिए। आपके पास सेविंग अकाउंट है, तीन साढ़े तीन परसेंट साल का लो आपके लिए वही काफ़ी है, ठीक है। आपको या जहाँ से आप ट्रेडिंग कर रहे हो ट्रेडिंग करो, लेकिन उनको भी लॉस होता है। ट्रेडिंग करने वाले स्टॉप लॉस होते हैं, स्टॉप लॉस होते ही है, लॉस होता ही है। लेकिन स्विंग ट्रेडिंग लॉस नहीं करते, वो लॉस कवर करता है, ठीक है। तो आगे यहाँ पर एंड में देखना, मोतीलाल ओसवाल, मोतीलाल ओसवाल दो सौ बीस का है, दो सौ बीस पे बोला दो सौ अस्सी जाए, गया नहीं गया। तो मोतीलाल ओसवाल के सारे जो भी डीमैट अकाउंट जिन्होंने ओपन किया सबके सबने बंद कर दिया क्या? नहीं बंद कर दिया, ठीक है। शेर खान, यहाँ पर भी शेर खान ने देखो, शेर खान तो तीन टाइम बोला है, पाँच अक्टूबर को भी बोला तो दो सौ नब्बे का उसने टारगेट को हटाया नहीं, दो सौ पच्चीस वो टाइम पे भी बोला, तीन फरवरी को भी बोला, बारह बाईस नवंबर को भी बोला, मतलब हर टाइम शेर खान ने तीन बार बोला। क्या शेर खान को तुमने अकाउंट बंद कर दिया क्या? शेर खान तो सबसे ज़्यादा ब्रोकरेज लेता है, उसका एनुअल फीस ज़्यादा है, शेर खान का अकाउंट बंद कर दिया? नहीं, सबको अकाउंट तो रखना है, बट जो चैनल पे जहाँ पर स्विंग ट्रेडिंग बताया जा रहा है, सिखाया जा रहा है, स्विंग ट्रेडिंग से प्रॉफिट हो रहा है, देखो इनके टारगेट हो ना हो, लेकिन मेरे टारगेट तो कंप्लीट होंगे, आज नहीं तो कल होंगे। लेकिन स्विंग ट्रेडिंग का फ़ायदा क्या है ये मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर तो आपने सारी चीज़ें देख ली, यहाँ पर मैंने बता दिया, तो इनको तो किसी ने बंद नहीं किया, Share Market तो बंद नहीं किया, हाँ सो तो नहीं गए लोग, अभी भी Share Market से उम्मीद रख रहे हैं, लेकिन चैनल्स पे डिपेंड है, टेलीग्राम चैनल पे डिपेंड है, जो झटपट पैसा कमाने को दिखा रहे हो वो उनसे उनके साथ वो लोग कनेक्टेड हैं, ठीक है। कहीं ना कहीं से कमा रहे हैं तो कमा के दिखाओ, बस कमा के दिखाओ जहाँ से भी कमा रहे हो, क्योंकि आपका पैसा मुझे नहीं देने वाले, क्योंकि आप आपसे मैं पैसा नहीं ले रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं नॉलेज बांट रहा हूँ, जो नॉलेज मुझे मिला है वो बता रहा हूँ, और मैं मेरा रिकॉर्ड रख रहा हूँ, ठीक है, और जिससे आपको कुछ ना कुछ सीखने भी मिलेगा। यहाँ पर रेवेन्यू देखो कंपनी का कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है, दो सौ सत्रह, दो हज़ार सत्रह में तेरह हज़ार करोड़, चौदह हज़ार आठ सौ पचास, आठ सौ चालीस, सत्रह हज़ार पाँच सौ अड़तालीस, और यहाँ पर सोलह हज़ार तीन सौ सत्ताईस और सत्रह हज़ार थ्री नाइन्टी सेवन। तो यहाँ पर कंटिन्यूसली बढ़ता हुआ रेवेन्यू नज़र आ रहा है। नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो देखो कंटिन्यूसली डाउन बता रहे हैं, नेट प्रॉफिट गिर रहा है। तो भैया नेट प्रॉफिट गिर रहा है, फिर भी ये लोग ने बाई का रिकमेंडेशन दिया है, तो आपको क्या करना चाहिए बताओ?
मतलब ये लोग गलत है? गलत कोई नहीं है, गलत वो लोग सही है, गलत कोई नहीं है। यहाँ पर सिर्फ है कि यहाँ पर मार्केट में कोई सही नहीं है। आपको क्या करना चाहिए? आप इनके भरोसे लाखों पैसा डाल के बैठ जाते हैं। चलो इनके आपको आईसीआईसीआई पे भरोसा है, आपको शेयर खान पे भरोसा है, आपको हेम सिक्योरिटीज़ पे भरोसा है, आपको मोतीलाल ओसवाल पे भरोसा है। उन्होंने जब 220 का बोला, 225 का बोला, 223, 232, हर टाइम पे आप जो भी बोला वहाँ पर लाखों रुपए लगा दिया ये शेयर में। आज आप आधे पैसे हो जाते हैं, आप डूब जाते हैं। तो आप किन को ब्लेम करते? इनको ब्लेम करते। इन्होंने स्टॉप लॉस भी दिए रहते, सारी चीज़ें दिए रहते, आपको लॉस भी हो जाता। तो आप क्या करते हैं? स्विंग करना चाहिए। इसीलिए तो किसी को ब्लेम मत करो, किसी को हंसो मत, किसी को ये मत करो। तो वो एक दो परसेंट, एक एक जन ने तो मुझे मेरा प्रॉफिट मिस हो गया, मतलब मैंने चलो बीस इक्कीस बत्तीस तैंतीस परसेंट कुछ प्रॉफिट लिया था, उसके बाद भी वो शेयर थोड़ा और बढ़ गया दस बीस परसेंट। तो हंस रहे भाई साहब, तो हंस क्यों रहे? क्योंकि मेरा और बीस परसेंट का रह गया प्रॉफिट। अरे भैया मैंने तो ले लिया, बाकी का मेरे से जो ख़रीदा उसको भी तो होने दो प्रॉफिट, ठीक है। मेरे से भी जो कोई ख़रीदेगा उसको भी प्रॉफिट होने दो। मेरा जितना, मुझे जितना लेना है मैंने ले लिया, आगे वाला भी सोच के लेगा ना, मुझे भी प्रॉफिट हो, हर किसी को प्रॉफिट हो। प्रॉफिट सामने वाले को भी होना चाहिए, बाकी का प्रॉफिट कुछ तो छोड़ना चाहिए क्या नहीं? क्या आगे वाले को हमको लॉस ही करना है? आपके जैसे लोग हमारे जैसे ही लोग होते हैं Share Market में। बड़े लोगों का छोड़ दो, लेकिन कुछ लोग हमसे जो खरीदते हैं वो तो यही सोचता है यार शेयर बढ़ रहा है कहीं मैं ले लूँ, ये मुझे भी प्रॉफिट दो, उनको भी प्रॉफिट चाहिए। सिर्फ क्या आपको ही कमाना है? सबको कमाना है, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैं अभी आपको इसका शेयर का एनालाइज करके बताऊंगा, मेरी बाइंग कहाँ पे थी, सारी चीज़ें मैं यहाँ पर आपको दिखाने वाला हूँ। तो वीडियो एंड तक देखो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने की कोई मेरे को ये नहीं है, लालच नहीं है कि सब्सक्राइब करो ही करो ही करो, ऐसा नहीं है। इन्फॉर्मेशन सही लगी, अच्छी लगी तो ये ज़रूर सब्सक्राइब करना, नहीं अच्छी लगती है तो कोई बात नहीं, यहाँ पर वीडियो आते रहेंगे क्योंकि ये मेरे रिकॉर्ड के वीडियो है, ठीक है। और मेरे प्रॉफिट के वीडियो, मुझे पता है कि मैं प्रॉफिट कर रहा हूँ। आपको जब लगे कि हाँ आप प्रॉफिट ये चैनल से हो सकता है तो ज़रूर कर लेना, ठीक है। तो फ़िलहाल यहाँ पर मैं वो चार्ट ओपन किया है Apollo Tyres का, मेरी बाइंग कब की थी यहाँ पर मैं बता दूंगा, ठीक है। तो यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर अभी इसका चार्ट ओपन है, तो हम यहाँ पर देखने वाले इसका आ, मेरा बाइंग कब का था। तो मैं यहाँ पर मैं पाँच साल का चार्ट ओपन कर देता हूँ क्योंकि मेरा पुराना बाइंग था और सारे ऑलरेडी पुराना ट्रेडर हूँ। ऑलरेडी इसमें मैं पहले लॉन्ग टर्म के लिए ही करता था, लेकिन लॉन्ग टर्म से फिर बाद में स्विंग ट्रेडिंग पे आ गया। तो लॉन्ग टर्म में मैंने ये शेयर लिया था। तो लॉन्ग टर्म में कौन से तारीख को लिया था ये भी मैं बता दूंगा और कौन से प्राइस पे लिया था ये भी मैं बता देता हूँ आपको। तो यहाँ पर मैंने 11 जनवरी 2018 को लिया था। तो यहाँ पर 11 जनवरी 2018, तो यहाँ पर ये जनवरी है ठीक है। तो इस यहाँ पर मैंने शेयर लिया था और वो टाइम पे मैंने इसको लॉन्ग टर्म के हिसाब से लिया था, तभी इसका 280 का भाव चल रहा था। तो 280 के भाव पे यहाँ पर हाई भी दिख रहा है 288, तो 280 के भाव पे मैंने 11 जनवरी के टाइम पे लिया था। तो यहाँ पर मैं टेक्स्ट में डाल देता हूँ ताकि आपको पता चले कि कितना भाव पे मैंने लिया था, ठीक है। तो यहाँ पर मैं बता देता हूँ, तो वो 280 और कौन से तारीख को लिया था, तो 11 जनवरी को, ग्यारह, ग्यारह जनवरी 2018 में। तो ये मेरा बाइंग का टाइम है, 11 जनवरी 280 में लिया था मैंने। फिर उसके बाद देखो शेयर के साथ क्या हो गया, ये जनवरी का टाइम है, इसके बाद यहाँ से, यहाँ से ये शेयर थोड़ा ऊपर गया, ठीक है। ऐसा नहीं कि मुझे लॉस हो गया, लेने के बाद भी ये 307 गया था, 280 से 307 गया। तो मैं तो लॉन्ग टर्म वाला था, मुझे तो और भी प्रॉफिट में, मतलब मैं प्रॉफिट सोच लो कि मैंने लॉन्ग टर्म के लिए लेके रखा। लॉन्ग टर्म किसको बोलते हैं आपको पता होगा, एक साल से ज़्यादा। तो एक साल से ज़्यादा कितना होगा, 280 का मैं सोचूंगा 600 हो जाएगा, 700 हो जाएगा, 800 हो जाएगा, 1000 हो जाएगा, लेके रखो, लेके रखना है। तो 2018 में मैंने लेके रखा। फिर 2018 से ये शेयर फिर उसके बाद ये थोड़ा ऊपर गया, उसके बाद गिरते गया, गिरते गया, गिरते गया, गिरते गया, ठीक है। तो गिरते गया तो फिर मैंने इसको तब तक देखा ही नहीं, लॉन्ग टर्म वाला हूँ तो मैं क्यों देखूँ, लॉन्ग टर्म वाले देखते नहीं है, ठीक है। तो फिर मैंने देखा ये शेयर बाप रे इतना गिर गया। ये मेरा पुराना जो रेलीगेयर अकाउंट था, मैंने सबसे पहले रेलीगेयर में अकाउंट ओपन किया है, ठीक है। तभी ब्रोकरेज जो हाई ही थे, क्योंकि वो डिस्काउंट नहीं था, वो फुल टाइम ब्रोकर है, तो इस वजह से उसके थोड़े चार्जेस ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो फ़िलहाल मैं उसमें ट्रेडिंग कर लेता था पहले, फिर बाद में उसमें मैंने लॉन्ग टर्म रखना चालू किया। तो लॉन्ग टर्म में ये मैंने अपोलो लेके रखा, Apollo Tyres, ठीक है। तो ये 280 के 11 जनवरी 2018 को लिया। फिर इसके बाद देखो इसका प्राइस कितना हो गया, 73 का लो दिया 23 मार्च दो हज़ार, दो हज़ार कब बीस में, 23 मार्च 2020 को 73 का लो। यहाँ पर आप ऊपर साइड देख लेना, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो 73 का लो है, ठीक है। तो ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ, यहाँ पर मैं टेक्स्ट में डाल देता हूँ 73 का लो इसने 20 मार्च को दिया, ठीक है। तो 20 मार्च को इसका 73 लो यहाँ पर 73 का लो, ठीक है।
बीस मार्च, बीस, तेईस मार्च है दो हज़ार बीस, तेईस मार्च बीस में, तो तेईस मार्च 2020 का ये 73 का इसने लो मारा, ठीक है। और ये लो है, इसके लिए मैं इसको थोड़ा रेड कर देता हूँ क्योंकि आपको लॉस नज़र आए, ठीक है। तो ये 73 का लो मारा 23 मार्च को, तो मुझे क्या करना चाहिए? देखो मतलब मेरा दो सौ रुपया चला गया, दो सौ तीन रुपया, दो सौ सात रुपया, ठीक है, लगभग मेरा बहुत सारा पैसा इसमें डूब गया समझ। तो मैं हार माना क्या, तो उसके बाद मतलब ये परसेंटेज अगर निकाला जाए, कितना परसेंटेज होता है, तो मेरा लॉस कितना ये मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। 280 से अगर आप देखोगे, टू एटी, टू एटी से अगर आप डिवाइड मतलब ये परसेंटेज निकालोगे, मतलब लॉस कितना है, तो आ, मैं आपको दिखा देता हूँ, ये लगभग 75% है, लगभग 75। आप गिन लो, आप कैलकुलेटर निकालो, ये मेरा लॉस है ना 75% का लॉस है ये, ठीक है। तो यहाँ पर मैं लिख देता हूँ क्योंकि आपको ये भी समझ में आए कि ये मेरा लॉस जो है ये 75% लॉस है, तो ये भी यहाँ पर ज़रूरी है, ठीक है। ये मेरे लॉन्ग टर्म के चक्कर में, तो ऐसा नहीं है कि मैं तभी स्विंग ट्रेडिंग करता था, नहीं तो स्विंग ट्रेडिंग में तो मैं कब का निकल चुका रहता, ठीक है। 75% लॉस, तो 75% लॉस है ये, रेड में ही रहने दो। तो इतना परसेंट यहाँ से ये, ठीक है। अगर यहाँ पर मैं एक लाइन बना देता हूँ आपके लिए कि आपको समझ में आए, ठीक है। तो ये लाइन है, यहाँ से ये लॉस का मेरा 75% का लॉस, तो इतना लॉस किया मैंने। तो इसके बाद मुझे क्या करना चाहिए? 75% लॉस है, इसमें अभी मैं प्रॉफिट कैसे करूँगा? यहाँ पे होती है स्विंग ट्रेडिंग की एंट्री। जब मैं मेरी स्विंग ट्रेडिंग में आपको बता देता हूँ, मैंने जो लॉकडाउन था, जब लोग घर पे ही थे, कुछ नहीं कर रहे तो कुछ काम धंधा नहीं था, मैंने स्विंग ट्रेडिंग स्टार्ट कर दिया। इससे पहले मैं फुल टाइम लॉन्ग टर्म करता था। लॉन्ग टर्म से बहुत सारे शेयर ने प्रॉफिट भी दिया, बहुत सारे शेयर ने लॉस भी दिया, नाइन्टी नाइन्टी परसेंट गिरे हैं। आज मैंने स्विंग ट्रेडिंग से उसमें प्रॉफिट लिया है, आज भी मैं वो दिखा रहा हूँ। मेरे चैनल पे आपको वो वीडियो मिल जाएंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो ही दिखेंगे, ठीक है। जाओ अंदर जाके देखो, सारे वीडियोस देख लो, आपको तभी पता चलेगा। नहीं देखना है तो कोई बड़ी बात नहीं, यहाँ पर मैं अपना नॉलेज बांटते रहूँगा, ठीक है। तो 75% लॉस है यहाँ पर, आप क्या कैलकुलेट कर लेना, ठीक है, क्या प्राइस आता है 280 से अगर 75% डाउन करेंगे तो कितना आता है। तो उसके बाद ये शेयर बढ़ना चालू होता है, तो उसके बाद शेयर देखो कितना बढ़ता है, ठीक है। तो उसके बाद मेरा मेरी बाइंग चालू होती है। चलो मैंने 73 पे नहीं लिया, मैंने लॉकडाउन में चलो लोगों के पास पैसा ज़रूरी होता है कि पैसा शेयर में डालने से अच्छा लोग डर रहे थे, लेकिन फिर भी मैं बोला कि बैठे बैठे क्या करना है। तो फिर मैंने 128 का जब शेयर भागने चालू हो गए तो 128 पे स्विंग करना चालू किया।
2020 से ही है। तो 128 मतलब डेट में बता देता हूँ, तो 11 जनवरी नहीं, उन्नीस अगस्त 2020, तो मैंने अगस्त से स्टार्ट किया इसको बाई करना। 19 अगस्त को बाई करना चालू किया। पहले ऑलरेडी बहुत सारे शेयर गिरे थे तो समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन मैंने बहुत थोड़े थोड़े एक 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 शेयर को निकालना चालू किया, फटाफट सब में बाइंग करते गया, तो एक एक शेयर को पहले पकड़ते गया। तो इसको मैंने 19 अगस्त को पकड़ा फिर से 19 अगस्त 2020 में। तो अगस्त का यहाँ पर, यहाँ पर ये प्राइस है, तो तभी इसका प्राइस 128 था, तो यहाँ पर 128 भी दिख जाएगा, इसका हाई था। तो इसका एवरीडे का चार्ट नहीं आता है, तो यहाँ पर ये मैंने पकड़ लिया 19 अगस्त के टाइम पे, ठीक है। तो 19 अगस्त में मैंने इसको 128 पे लिया, तो मैं यहाँ पर 128 भी डाल देता हूँ, ठीक है। तो 128 देखो, मतलब 280 से मैंने डायरेक्ट 128 मतलब थोड़े भाव पे यहाँ पर उठा लिया। तो यहाँ पर मेरा 128 में, 128 में मैंने ले लिया इसको, ठीक है। 128 पे यहाँ पर मैंने बाई किया, ये बाई किया मैंने, ठीक है। 128 पे बाई किया, स्विंग ट्रेडिंग चालू हो गई मेरी। तो स्विंग ट्रेडिंग यहाँ से चालू करने के बाद यहाँ से मैं बाई करते गया और शेयर को फिर मैंने बाई करते गया, 128, 127 भी गया, 130, 127, 27, 37, तो ये प्राइस आते गया। फिर 115 भी जो भी भाव मिलता गया तो मैं उसको लेते गया, ठीक है। जो भी भाव आते गया 2020 में लेते लेते जाते, फिर, फिर यहाँ से फिर मैंने इसको कब बेच दिया, तो 156 पे मैंने बेच दिया, और वो नौ नवंबर, 9 नवंबर 2020 में, मतलब मैंने यहाँ पर चालू किया। ये डेट कौन सा था, ये डेट कौन सा था, ये, ये बता देता हूँ। तो ये मैंने ये अगस्त में चालू किया था, ठीक है। तो ये अगस्त में अगर मैंने चालू किया तो अगस्त का डेट कौन सा मैंने बताया आपको, तो ये मैं बता देता हूँ आपको। यहाँ पर एक मिनट आपको बता देता हूँ मैं, क्योंकि ऑलरेडी मैं यहाँ पर डेटा, जो मेरा डेटा है वो देख के मैं बता रहा हूँ। तो 19 अगस्त को, तो यहाँ पर ये 19 अगस्त है, 19 अगस्त है, ठीक है। तो ये 19 अगस्त 20 को, ठीक है। तो डेटा ऑलवेज ऑल करेक्ट है, तो जो भी डेटा मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। फिर उसके बाद यहाँ पर मैंने बाइंग करना चालू किया कंटिन्यूसली, और कभी up and down, up down, up down होते होते ये शेयर में मैंने बहुत सारी बाइंग की, हर एक भाव पे लिया, जितने ज़्यादा होते उतने शेयर्स लिए, ठीक है। उसके बाद मैंने इसको कितने पे बेचा, one fifty six point fifty पे, वन फिफ्टी सिक्स फिफ्टी पे, मतलब यहाँ पर वन फिफ्टी सिक्स फिफ्टी पे मैं प्रॉफिट में हुआ लगभग ट्वेंटी वन परसेंट के प्रॉफिट में, ठीक है। तो ओनली मैं पहले ट्वेंटी वन परसेंट ही मेरे लिए इनफ था, तो इसको मैंने वन फिफ्टी सिक्स पे मैंने बेच दिया। तो वन फिफ्टी सिक्स यहाँ पे आया था, और नवंबर में, नवंबर में मैंने तुरंत बेच दिया। तो नवंबर, नौ नवंबर 2020 में, तो सेल का मैं डाल देता हूँ यहाँ पर नवंबर का कहाँ पर है, तो यहाँ पर 9 नवंबर, ठीक है, ये 9 नवंबर 2020। तो यहाँ पर मैंने 156 में बेच दिया, 156, 157। तो यहाँ पर मैं डेट डाल देता हूँ, ठीक है। तो मतलब आपको ये पता चल जाएगा कि स्विंग ट्रेडिंग से क्या फ़ायदा होता है। तो यहाँ पर 9 नवंबर को ये मैंने 157 पकड़ लो, वो टाइम पे मैंने बेच दिया 157 पे इसका, और डेट था 9 नवंबर, 9 नवंबर 2020, 9 नवंबर 2020 पे सोल्ड कर दिया, ठीक है, सोल्ड सेल कर दिया, ठीक है। और तभी इसको तो प्रॉफिट ही माना जाता है, ये तो प्रॉफिट हुआ। तो यहाँ पर मैंने सेल कर दिया 9 नवंबर को, 9 नवंबर 157 पे मैंने सेल कर दिया। तो लगभग देखो अगस्त के बाद नवंबर में कितना फ़र्क आता है। अगस्त के बाद सितंबर, अक्टूबर और नवंबर, दो ढाई महीना तीन महीने के अंदर मैंने ये प्रॉफिट ले लिया। इतने टाइम का जो लॉस था 75% तो रिकवर किया ही किया, प्लस मैंने 21% तो प्रॉफिट ले लिया। तो मेरा प्रॉफिट कितना था, 21%। मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगा, जो भी है रियल बताऊंगा। मैं नहीं बोलूँगा कि यार ये शेयर ने मेरे को मल्टीबैगर रिटर्न दिए, यहाँ से वो टू सेवन सिक्सटी वन पे किया, या ये जो प्राइस है यहाँ पर मैंने नहीं लिया, जहाँ पर मैंने प्रॉफिट लिया मैं बता रहा हूँ भैया 157 पे लिया और नवंबर 20 में ले लिया, ठीक है। जो भी रियलिटी है वो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मेरा प्रॉफिट है 21%, 21% प्रॉफिट, ठीक है, फ्रॉम 75% लॉस। 75% लॉस भी तो था, ठीक है। 21% प्रॉफिट किया मैंने जो 75% लॉस था उससे, तो ये बहुत बड़ा अचीवमेंट होता है। तो ये लॉस से ये प्रॉफिट, तो इस तरीके का यहाँ पर कहानी है। तो ये होता है, पॉसिबल होता है, ठीक है, और हर कोई कर सकता है। तो इसलिए वजह से स्विंग ट्रेडिंग बेस्ट है। मैंने तो किया है, इसमें प्रॉफिट हुआ है। उसके बाद भी अगर, अगर मैं शेयर रखता, ठीक है, अगर मेरे 157 पे ही अगर मैंने बेचा है तो मैं आपका ये बता दूं कि कितने पे मैंने बेचा रहेगा, ठीक है, कितने का मेरा बाइंग था। तो मेरा बाइंग यहाँ पर मैं कैलकुलेट करके बता देता हूँ, तो लगभग कितना होता है ये आपको पता चलेगा। तो लगभग मेरा वन ट्वेंटी 120 या 130 का मेरा लगभग एवरेज प्राइस आया था। 130 कर आप 21% निकाल लो बराबर, तो 130, 129, 130 का मेरा एवरेज प्राइस था। तो 129, 130 पे मैंने इसको एवरेज कर दिया था। मतलब इतना गिरने के बाद, इसको इतना बाई करने के बाद कंटिन्यूसली बाई करते गया तो ये प्राइस मेरा कंटिन्यू कभी 115 हुआ, 112, 100 रुपया, ये जो भी प्राइस आया तो ये कंटिन्यू जब से मैंने इसमें बाई करना चालू किया अप एंड डाउन, यहाँ पर रेड भी दिख रहा है, तो यहाँ पर रेड भी है ना, क्योंकि अगस्त में लेने के बाद सितंबर में भी गिरा है। तो ये सितंबर का जो चार्ट दिख रहा है इसके अंदर देखो 109 का भी लो था। तो आप पूरा चार्ट वगैरह देख लेना। तो वो टाइम पे भी मैं कंटिन्यू बाय करते गया और मेरा प्राइस बन गया 128, 129 का प्राइस हो गया और 129 का परसेंटेज अगर निकालोगे उसके बाद मैंने दो ढाई महीने के अंदर इसमें से निकल गया, तो प्रॉफिट ही हुआ। अगर मैं कंटिन्यू रखता भी 129 के बाद तो आज देखो इसका भाव जो था उसके बाद ये सौ रुपया भी बढ़ गया था, ठीक है। ये 261 पे गया था, तभी भी मेरे को मल्टीबैगर रिटर्न मतलब अच्छे रिटर्न मिल जाते हैं। उसके बाद भी अच्छा रेंज था, उसके बाद अभी ये गिरा है। तो शेयर कोई भी अच्छे ही होते हैं, कंपनी अच्छी हो तो आपको ज़रूर प्रॉफिट होगा, ये यहाँ से सीख लो, नहीं तो बकवास करने से कोई फ़ायदा नहीं है कि इसमें शेयर क्यों गिरा, आपने बताया तो गिरा क्यों, ये क्यों, वो क्यों। हंसो मत किसी पे, क्योंकि आप यहाँ पर जोक नहीं है, Share Market तो हंसने का काम नहीं है, ये तो इंटरटेनमेंट नहीं है, यहाँ पर सीरियस सीरियस होता है। यहाँ से पैसा कमाना मतलब इतना खाने का काम नहीं है। आप 10-15 साल 20 साल पढ़ते हो दस हज़ार पंद्रह हज़ार की नौकरी के लिए, या और ज़्यादा पढ़ लेते हो, ज़्यादा पैसा इन्वेस्ट करके डॉक्टर विक्टर बनने के लिए, वहाँ पर तो और ज़्यादा पैसा खर्चा करते हो, इन्वेस्टमेंट होता है। इन्वेस्टमेंट करने के बाद आपको मेहनत करने के बाद, सीखने के बाद तभी आप कमाना चालू करते हो। तो Share Market में क्या उम्मीद रख रहे हो कि आपको करोड़पति बनना है? यहाँ पर तो जॉब करके करोड़ों कमाया नहीं जाता, लेकिन Share Market में करोड़ों पैसा मिलता है, करोड़पति बना जाता है, लेकिन सीखना कुछ नहीं है भैया। सीखो पहला, सीखने के बाद Share Market से कमाओ। ऐसा नहीं है कि आपने पैसा डाल दिया मतलब आपके लिए Share Market काम करेगा। इतना ईजी समझ के रखा है क्या, हलवा है क्या? तो इतना ईजी नहीं होता है भैया। Share Market से पैसा कमाना है, लोगों ने कमाया है। राकेश झुनझुनवाला तो सीए थे, तो सीए से कमाया, क्यों नहीं कमाया सीए से, क्यों उन्होंने Share Market से ही कमाया? और बहुत सारे लोग हैं सीए रहेंगे, बिजनेसमैन रहेंगे, सब कुछ रहेंगे, लेकिन Share Market पे डिपेंड रहते हैं। तो Share Market में बहुत पैसा है, कमाया जा सकता है। पेशेंस रखो, इडियट जैसी बातें मत करो। 1-2% के जो लोग हैं, आप सब्सक्राइब तो नहीं करते हो ये तो पता है आपको, हंसने के अलावा कुछ नहीं होता आता है। लोगों के चैनल को व्यू करते हो, देखते हो, लेकिन उसमें कमियां निकालते हो। पहले खुद के अंदर कमियां निकालो, क्योंकि लोग अपना नॉलेज दे रहे, फ्री का बांट रहे। यहाँ पर लोग क्लासेस भी ले रहे, कोर्सेस बोल रहे।
कुछ नया सिखाएंगे नहीं, कोर्सेज़ के नाम पे कुछ नया नहीं सिखाएंगे, आपको यही बताएंगे स्विंग कहाँ करना है, क्या करना है। पैसा आपका ही लेंगे, तीस चालीस हज़ार के पचास हज़ार के कोर्सेज़ करा लो उनसे, पैसा उनको दो, फिर Share Market में पैसा डालो, उसके बाद भी अक्ल नहीं आई तो फिर बाद में फ्री के चैनल ढूंढो, फ्री के चैनल पे सीख लो, ठीक है। यहाँ पर मैं कोई कोर्स नहीं बेच रहा हूँ, ना मैं कोई कोर्स आगे बेचूंगा कुछ, क्योंकि Share Market दे रहा है तो क्यों कोर्सेज से आपसे क्यों कमाना है। अगर वो सामने वाले को भी Share Market दे रहा है तो फिर वो आपसे क्यों कमा रहे, आपसे ही कमाई हो रही है उनकी, दूसरे किसी से कमाई नहीं हो रही है, ये भी समझ लो, ठीक है। तो यहाँ पर जो भी है जेन्युइन है, जो भी डेटा है मेरा, और भी आएंगे पाँच सौ हज़ार सारे कंपनीज़ के शेयर रहेंगे जिसमें हर एक शेयर ने मुझे अच्छा खासा प्रॉफिट दिया है, अच्छे खासे। यहाँ पर तो मैंने ये लॉस से रिकवर करने के वाले शेयर बता रहा हूँ। कोई कोई शेयर को लॉस था ही नहीं, जैसे इन्वेस्टमेंट किया वो प्रॉफिट उन्होंने मल्टीबैगर दिए, तीन सौ परसेंट चार सौ परसेंट के भी रिटर्न है, तो वो भी शेयर के बारे में बताऊँगा। लेकिन आपको सीखने के लिए, स्विंग ट्रेडिंग सीखने के लिए तो ये शेयर अच्छे ही है। फिलहाल मैं जो भी शेयर जब से स्विंग ट्रेडिंग कर रहा हूँ वो सारी चीज़ें मैं मेरे रिकॉर्ड के लिए रखूँगा और आपके सीखने के लिए वो आएंगे। तो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करो, कंजूसी मत करो। नहीं अच्छी लगी तो कोई बात नहीं, यहाँ पर वीडियो आते जाएंगे, अच्छी इन्फॉर्मेशन मैं देने का काम करते जाऊँगा और आपको ज़रूर यहाँ से सीखने मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कोई फेक फाकी नहीं है कि यहाँ पर आपको करोड़पति बनाया जाएगा, मल्टीबैगर रिटर्न्स मिलेंगे, ये वो नहीं। यहाँ पे स्विंग ट्रेडिंग से अच्छा खासा रिटर्न मिलेंगे, ये गारंटी है, क्योंकि मैं यहाँ पर कर रहा हूँ। और मैंने जितने भी स्टॉक बताए हैं, जो स्टॉक टॉक में बताए हुए ऑलरेडी वो मेरे Portfolio में है अभी भी, और उसमें भी प्रॉफिट उसी तरीके से आएगा और उसी तरीके से मैं आज भी उसी में इन्वेस्टमेंट कर रहा हूँ, बाइंग कर रहा हूँ, ये भी याद रखना, बाई कर रहा हूँ। और मेरे टेलीग्राम चैनल पे मैं जब भी उसको बेचूंगा तभी मैं डालूंगा सबसे पहले, ये भी याद रखना कि उसमें मेरी बाइंग कंटिन्यू चालू होती है। दो दिन बाद, पाँच दिन बाद, दस दिन बाद जब भी उसका शेयर का प्राइस और मुझे डाउन लग रहा है, मैं उसमें अच्छी खासी बाइंग करता हूँ। बाइंग के लिए मेरे पास पैसे रहते हैं। शेयर गिरने के बाद बाई करने के लिए भी पैसा रखना चाहिए, तभी से आपका मेन काम चालू होता है। देखो फिर उसके बाद ये मल्टीबैगर रिटर्न, अगर कोई 73 का अगर उसको तीन चार गुना बन जाता है देखो, तो वो उसको बोलता जा बोला जाता है मल्टीबैगर। तो सही टाइम पे इन्वेस्ट करने के लिए आपके पास पैसा होना चाहिए। अगर कोई अटक जाता है तो उसमें से निकलना आना भी चाहिए। देखो मैं 280 का प्राइस अभी तक आया नहीं, तो मैं अभी तक इसमें अटका रहता, अभी तक इसमें 280 का प्राइस आपको नज़र नहीं आएगा। तो अभी तक मैं इसी पे अटका रहता तो मैं आज भी वो प्राइस लॉस में ही दिखता, लेकिन मैं इसमें से निकल गया, दो ढाई महीने के अंदर ही निकला। लेकिन उसके पहले की इन्वेस्टमेंट मैं जस्ट इन्वेस्टमेंट करके रखा था, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो फिलहाल आपको यहाँ से बहुत कुछ सीखने मिला होगा। आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो बिंदास सब्सक्राइब करो। सब्सक्राइब करने में तो कोई घाटा होता नहीं है, लेकिन सब्सक्राइब करने के लिए लोग क्यों सोचते मुझे पता नहीं, ठीक है। जैसी आपकी मर्जी। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.